हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं सीबीएसई की ओसवाल के एमसीक्यूज प्रिपेयर, जो कि फर्स्ट पेपर है एसएसटी का। तो मात्र एक दिन ही बचा है स्टडी के लिए, तो आज हम आपको इम्पोर्टेंट डेट बताने जा रहे हैं जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, पेपर में आ सकता है एग्ज़ाम में। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए। देखिए, अगर आपने भी ओसवाल की बुक परचेस की है तो प्लीज़ इसमें तो गलती मत करिएगा। टर्म वन इंस्ट्रक्शन, मैं खुद अपने फ़ोन से वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। देखिए, पहला चैप्टर है the rise of nationalism in Europe. Europe में कैसे होगा सूरज, कैसे नेशनलिज्म का सूरज होगा, ये सब तो आप लोग क्लियर कर ही चुके होंगे। तो आप लोग प्लीज़ ये देख लीजिए एक बार, know the term union vision देख लीजिए आप लोग, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये सारे आप लोगों को कोड याद करने होंगे। और उससे भी इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए ये नो द पर्सनल, इसमें सभी जो कैसे बताऊं, जैसे कि फ्रीडेरिक सोरी, नेपोलियन, गुसेप मजीनी, इनमें सारे लीडर, कांग्रेस पार्टी, मिनिस्टर, सभी लोगों के नेम दिए हैं, तो इन सबको अच्छे से याद कर लीजिए। मैं आपको फ्लैश जला के दिखाता हूँ। देखिए, Frederick Sorry, Napoleon, Giuseppe Mazzini, Duke Metternich, Louis Karl Welcker, Otto von Bismarck, ये तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा। ये तो मैं बस रिवीजन के लिए ही वीडियो बना रहा हूँ कि आप लोग एक बार पेपर देने जाएं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इसके बाद आती है अपन लोगों की most important, most important dates. देखिए, नाइनटीन सेवेंटी नाइन्टी सेवन नेपोलियन ने इटली को न्योता दिया था, किसके लिए? लड़ाई के लिए, एक तरह से याद कर लीजिए। 1804 बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, इस दिन नेपोलियन कोड इंट्रोड्यूस्ड हुआ था। 1814, 1815 फेल ऑफ नेपोलियन, ये वाटरलू की बात है कि जब नेपोलियन फेल हो गया था, द बीना प्लेसमेंट सेटलमेंट। 1821 में ग्रीक स्ट्रगल हुआ था इंडिपेंडेंट स्वतंत्रता पाने के लिए। 1832 में ग्रीस गेन इंडिपेंडेंस। ठीक है, तो मैं आप सबको बता नहीं क्योंकि मेरी भी टेंथ है और मुझे भी पढ़ना है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो का स्क्रीनशॉट एक बार ज़रूर ले लीजिए और सारी डेट एक बार लर्न करके जाइए। और हाँ, इम्पोर्टेंट सिंबल बहुत मेन है ये, इम्पोर्टेंट सिंबल इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Broken chain liberty, breastplate with eagle, symbol of German empire, crook of oak leaf, ये पढ़ा है हमने, हीरोइज्म का है। Sword, red lines to fight, olive branch around the sword, willingness to make peace, शांति के लिए। Black red and gold tricolour, ये पता है आपको जो नया झंडा बना था लिबरल जर्मन का। और ray of the rising sun, beginning a new era. Most important दोस्तों यही है। भाइयों प्लीज़ चैनल को एक बार और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सिलेक्ट कर दीजिए। Okay bye.